Hello student, this is Laxmi Rathore, teacher of Fresh Bird School. आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास थ्री से चैप्टर नंबर ट्वेल्व, भलाई का बदला। अगर हम किसी की किसी की मतलब भलाई करते हैं या किसी का अच्छा करते हैं तो उम्मीद रखा जाता है कि वापस वो हमारे लिए भी अच्छा ही कुछ सोचेगा। तो ऐसा ही एक कहानी है, इसमें एक बंदर है और एक बच्चा है भोला नाम का, बहुत अच्छा है। तो कहानी पढ़ना स्टार्ट करते हैं। भोला गांव की चौपाल, मतलब जहाँ पे लोग बैठे रहते हैं, वहाँ पे एक बंदर को तड़पते हुए देखता है। वो अपने दोस्तों को बोलता है, देखो देखो बंदर के पैर में मोटा कांटा चुभ गया है, वो कैसा तड़प रहा है, मैं जाकर निकाल दूं। तो उसके दोस्त उसको मना करते हैं कि जानवर भरोसे के काबिल नहीं होता, तो मत जाओ, तुमको काट लेगा। लेकिन दोस्तों के मना करने पे भी भोला मतलब रुकता नहीं है, उसको बहुत तकलीफ़, वो देखता है बंदर को बहुत तकलीफ़ हो रहा है, तो उसको कुछ करना ही होगा ऐसा सोच के वो वहाँ चला जाता है और घर से दवाई और पट्टी लेकर आता है। और फिर बंदर को धीरे धीरे मतलब वो चिड़चिड़ा हो जाता है ना, तो उसके पास जाने पे भी उसको डर लगता है। सब दोस्त मना भी करते कि मत जाओ मत जाओ, काट लेगा काट लेगा। भोला मानता नहीं है, उसे डर भी लग रहा होता है, लेकिन उसका जो अंदर में प्यार का दया का जो भाव होता है वो उसको उसके पास लेकर जाता है। वो बंदर को पुचकारता है, उसको खाने का सामान उसके सामने रखता है और उसके हाथ से उसको सहला कर बोलता है, मतलब बंदर भी समझ जाता है कि वो उसकी हेल्प करने आया, मदद करने आया। स्वयं को भोला के भरोसे छोड़ देता है और भोला की हिम्मत अब बढ़ जाती है। उसको धीरे धीरे बोलता है, बस हौसला रखो हौसला रखो, सब ठीक हो जाएगा। और कांटा खींच कर निकाल देता है, दवाई लगा देता है और उसको पट्टी बांध देता है। कांटा निकलने के बाद, दवाई लगने के बाद बंदर मतलब शांत हो जाता है, उसको दर्द भी कम हो जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। उसके दोस्त बोलते हैं, वाह बेटा तुमने तो बहुत हिम्मत दिखाई, अरे वो तो भाग गया, देखो उसको आराम मिल गया। वो बहुत खुश होकर वहाँ से चला जाता है। तीनों दोस्त भोला के आंगन में बैठकर गप्पे मार रहे होते हैं, मतलब बातें कर रहे होते हैं। तभी छत पर एक चादर सूख रहा होता है और बंदर उस चादर को लेकर भाग जाता है। तो उसके दोस्त बोलते हैं, अरे देखो ये वही बंदर है जिसका तुमने कांटा निकाला, ये तो तुम्हारी चादर लेके भाग गया। सभी दोस्त बोलते हैं, देख धोखेबाज, शुक्रिया तो किया नहीं और हमारा सामान भी चुरा कर ले गया। भोला भी बहुत उदास होता है कि हमारी चादर लेके घर चला गया। जानवर भी एहसान मानता है, भोला ने सुना था मगर बंदर उसकी भलाई का बदला इस तरह देगा, वह यह सोचकर उदास हो गया क्योंकि वो बंदर उसका चादर लेकर भाग गया था। लेकिन थोड़ा देर बाद, दो तीन घंटे बाद होता है, बंदर वही वाला बंदर उसकी छत में आंगन में एक गठरी फेंक कर जाता है। भोला होता है, बोलते हैं, यार ये तो वही बंदर है जो हमारी चादर लेकर गया था, इसमें क्या है। वो गठरी खोलता है तो वो एकदम सरप्राइज हो जाता है, हैरान हो जाता है। गठरी में फ्रूट्स, अखरोट, बादाम, काजू और किशमिश भरे हुए होते हैं। न मालूम वह कहाँ से ये सामान इकट्ठा करके उसको लेकर आता है। तब भोला को बोलता है, अरे बाबा कमाल हो गया, ये चादर हमारी इसीलिए लेकर गया था। बंदर ने भी भलाई का बदला चुकाया और ये कृतज्ञता दिखाने का उसका तरीका था। बहुत अच्छा स्टोरी है बंदर और भोले का, रीड करिएगा। Thank you.